मित्रो नमस्कार तीन विश्यों के बारे में आप से बात करनी हैं फिर आपको जो सवाल होंगे उसका मैं उत्तर दूँगा सरकार ने पैनिक में FDI के बारे में कुछ फैसले लिये हैं लेकिन देश की अर्थ विवस्था इतनी गंभीर चिंटा जनक स्थिती में है कि इसका कोई विशेश लाब नहीं होने वाला यह अश्वा जिए प्रेश प्रेश लाब दूच्छा जैन आपको अप्रेश लाब इन अपक्राव श्रूज़ कि इन अप्रेश लाब प्रेश ने प्रेशिटी आपको प्रेशनावा विशेश लाब श्रूबगा श्रूमति-सोनिया-Gandhi एंड श्री मन्मोन सिंग कुछ मुझे सवाल उठाने है इसके बारे में टेलिकॉम में फॉरन इंवेस्टमेंट को आपने 74 परसंट से 100 परसंट कर दिया है 74 परसंट इंवेस्टमेंट एक डॉमिनेंट इंवेस्टमेंट होता है अगर 74 परसंट पर इंवेस्टमेंट नहीं आ रहा है तो हंड़ परसंट पर भी कैसे आएगा The BJP would like to know that if Indian telecom sector is not able to attract foreign investment at 74 परसंट how will it fare any better at 100% and the second important question is if the Indian telecom industry is in a very serious crisis why should foreign investment come in the telecom sector what is the reply of this this fundamental question is not being answered by the government of India and why it is not happening for three clear reasons there is corruption there is crisis of credibility lack of transparency and complete state of uncertainty एक फिल्म आई थी कुछ भी हो सकता है तो आज देश की अर्थ विवस्था में कभी कुछ भी हो सकता है और भारस सरकार देश की अर्थ विवस्था को सुधारने की जो गंभीर चुनौतिया आंत्रिक हैं उसके बारे में विचार नहीं कर रही है अपने दी के टिस्टवका पॉपट एपॉटी सिएस इनल चाहलंगैंज विच अफिक द इन एक उनलग में लाक फ्राश प्राश्परंशी बासिविप्रश हैं Adhokism, a state of uncertainty completely, and don't know what will happen when. Insurance sector में जो आपने 26% को 49% किया है, इसका क्या मतलब है? Insurance Regulatory Bill पर्लेमेंट में है, Standing Committee की रिपोर्ट आई थी, मैं स्वाइम फिनांस की Standing Committee का मेंबर हूँ, एक विस्तार से चर्चा करने के बाद सहमती बनी थी, Congress के लोग भी 26% के पक्षमें थी, संसद में चर्चा करने के बाद सहमती बनी थी, आपको मालूम है, what suddenly happens? Why this panic reaction? Mr. Chidamaram, should we presume that this sudden decision is a fallout of your recent visit to Washington? Where you were seriously reprimanded by the investor's community? Is it the fallout of a complete failure of a roadshow in Japan? हम यह बाते उठाना चाहेंगे, एक आएक कई विशे जो cabinet के हैं, उसको पांच मंतरी बैट कर तै करते हैं, अचानक, क्या मतलब है इसका? एक बात मैने अपने कुछ दिन के पहले प्रेस कॉंफरेंस में आपके सामने उठाई थी, why is the government making our economy only FDI driven? Why Indians are not investing in India? मैंने बताया था कि, savings is going down, Indian investment is going down, यह चर्चा मैंने की थी आपसे. आज यो FDI का इतना राग अलापा जा रहा है, तो हमें भारत सरकार से दो सवाल करने. पिछले वर्ष आपने FDI Retail को बहुत कसके प्रचारित किया था. लगता है कि भारत की अर्थ विवस्था, भारत की क्रिशी विवस्था में क्रांती के लिए, रिटेल में FDI जरूरी है. उनके मंत्यों ने लंबी-लंबी बाते कही थी, आपको मालूम होगा. आपको मालूम है, बहुत लंबी चोड़ी बाते कही गई थी. आज जब लगभग, आज दस महिना लगभग हो गया है, तो भाजपा की और से हमें एक सीधा सवाल पूछना है. FDI रिटेल में कितना इंवेस्टमेंट आया? The BJP would like to know from this government, as to what exact investment has come in India, in FDI in रिटेल. जहां तक मेरी जानकारी है, एक भी ठोस प्रस्ताव नहीं आया है, जो कॉंक्रिटाइज हुआ है. आपने एवियेशन सेक्टर को खोला, उसमें सिर्फ एक प्रस्ताव आया, वो भी प्रस्ताव ऐसा है, जो भारत के हितों पर बहुत गंभीर सवाल उठाता है. जेट इतिहाद डील, आपको पता है, उसकी चर्चा हो चुकी है, प्रवक्ताओं ने आपसे की है. तो भारत सरकार के पास क्या हम ये सवाल करें, कि FDI के अलावा भारत की अर्थ्विवस्ता को सुधारने के लिए और कोई दिकल्प नहीं बचा है क्या? हम ये सवाल उठाना चाहते है. Is the government of India has ran out of all options as far as management of Indian economy is concerned, except FDI? We are told that Dr. Manmohan Singh is a great economist. We are told that Mr. Chidambaram is a very seasoned finance minister, having the longest term as the finance minister of India. अब भारत के चुनाव में मुश्किल से नव दस महिने बचे हैं. अगर आप पौने दस साल में कुछ नहीं कर सके, तो आप छे साथ महिने में कुछ नहीं करने वाले हैं. If Dr. Manmohan Singh and Sonia Gandhi led government could not do anything to revive, strengthen the Indian economy in the most nine and a half years nearly, I am sure they are not going to do anything in the coming six months. Why? This serious why is not being asked by them. क्यों नहीं कर पा रहे हैं, इसका गंबीर सवाल वो नहीं पूछ पा रहे हैं. और गंबीर सवाल यह है, crisis of credibility, lack of trust, विश्वास का भाव, साख का भाव, क्योंकि यहाँ अनिश्चित्ता है, यहाँ प्रष्टाचार है, यहाँ तदर्थवाद है. आपको मैं एक उदारन देना चाहूंगा, याद करिये, एक दिन बहुत चर्चा आई थी, कि Environment Ministry is becoming a stumbling block, और प्रधान मंत्री ने मीटिंग बलाई थी, तिंग शाल बे एक्सपड़ाइट अने वार फूटिंग, पता नहीं अभी तक कितना clearance हुआ है, मुझे पता नहीं है. मित्रों भारत के आर्थिक सच्चाई क्या है? सब कुछ घट रहा है. सिर्फ दो चीजे बढ़ रही हैं. महंगाई और फिस्कल डेफिसित, और करेंट अगाउंट देफिसित. The parameters of Indian economy is that everything is going down, and BJP's charge today is that Indian economy today is akin to 1991 status. ये भारत के अर्थिवस्था हो गई है. और ये अर्थिवस्था एक ऐसे प्रधान मंत्री के अगवाई में हो रही है, जिनको एक बहुत बड़ा अर्थशास्ती कहा जाता है. तो जो बात नरिंद भाई जी ने बड़े सटिक तरीके से कहा था कि कॉंग्रेस की सरकार और कॉंग्रेस की स्थी ऐसी है कि एक बहुत बड़ा अर्थशास्ती भी अनर्थशास्ती हो जाता है. और कल के जो निर्णे लिए गए हैं वो इसका प्रमान है. मैं आपको कुछ आकड़े देके विश्यक खतम करूँगा कि जहां तक तोटल इंफलेशन इस नाव रीटेल 9.4 परसंट सरकार कभी रीटेल इंफलेशन नहीं बता रही है. होल सेल प्राइस इंडेक्स दिल्ली में इतनी सबजी महंगी है टमाटर महंगा है सब कुछ महंगा है प्याज महंगा है इसके चर्चा वो नहीं करती और फूल प्राइस के बढ़ने के बाद यह और बढ़ने जा रहा है. आप जान लीजिए कि एक्सपोर्ट जो है वो 4.6 परसंट हो गया है. इंडस्ट्रिल प्रडक्शन हैस कम डाउन फ्रम 2.3 परसंट तो 1.9 परसंट. यह लास्ट अप्रिल की जो स्टाटिस्टिक्स है जो आई है ऑफिशली मैं बता रहा हूँ आपको. तो अध्योगिक विकास डाउन है आयात निर्यात डाउन है और बाकी मैं इंफ्रास्ट्रक्शर की चर्चा करता नहीं. लेकिन चुक्शे मैं आज आर्थिक परिस्टी पर चर्चा करना हूँ तो मुझे आपसे एक सवाल करना है. इस डेश में इंफ्रास्ट्रक्शर डिवलप्मेंट के मामले में कोई डिस्प्यूट नहीं है. चाहे वामपंती हो, चाहे भाजपा हो, चाहे कॉंग्रेसी हो, या रिजनल पार्टी हो. वहाँ एफ्डी आई पर भी बहुत डिस्प्यूट नहीं है, जो टेलेकॉम का हुआ, इसको अलग से देखने के जरूवत है. लेकिन क्या कारण है कि राजनीतिक सहमती के बावजूद देश का इंफरा स्ट्रक्चर डिवलप्मेंट कॉलाप्सिंग स्टेज में है. मैं बताता हूँ. पावर सेक्टर 68% अफ इंडियाज पावर नीडिस थर्मल बेस्ट, आपको मालू है. पावर सेक्टर इसलिए परिशानी में है, कुई कोईला घोटा ला है. टेलिकॉम सेक्टर, बिकॉस 2G है. कोई इंवेस्ट नहीं कर रहा है. थर्ड, रोड सेक्टर, नैशनल हाइवे. अगें देशनल प्रॉब्लम, CBI Rates in National Highway Authority, नैशनल हाइवे अथारिटी में कोई चीफ छे मने से दिक ठरता नहीं है. अड होकिजम in Rampant. And thirdly, is the real estate sector. जहाँ investment होता है, नौकरी मिलती है, जहाँ पर आपके cement, steel, क्योंकि real estate में घपले हो रहे हैं, फेजिजम हो रहा है. और एक बड़े परिवार से जुड़े हुए एक बड़े व्यक्ति के लिए नियमों को कितना तोड़ा गया, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं. Therefore, all the four major areas of infrastructure are today under terminal stage. एक बात मैंने एक आर्थिक कारिकरम में भाष्ण देते हुए कही थी, the only link between good economy and good politics is good governance. And good governance is the biggest casualty under Manmohan Singh, Sonia Gandhi, led UPA. Hence all this problem. बिना सुशाशन के अच्छी अर्थनीती नहीं हो सकती और अच्छी अर्थनीती और अच्छी राजनीती का एक मात्र से तु सुशाशन होता है. इस गंभीर सवाल पर ये सरकार अंतर विचार नहीं करती. No introspection. मैं तुरू एक दूसरा विश्य है मुझे बताना था. मैं देख रहा हूं पिछले दो दिनों से नरेंद्र मोदी जी पर कॉंग्रेस के नेता हमले कर रहे हैं. उन हमलों में शालिंता का अभाव है. मर्यादा विहीन है. The attack on नरेंद्र मोदी by the Congress leaders in the last couple of days is a shorn of civility and dignity. एक ही बात मैं कहना चाहता हूं. दस साल से वो नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ इस तरह के अलोचना करते रहते हैं. और हमेशा पराजित होते रहें. आज ये सवाल वो नहीं पूछते कि नरेंद्र मोदी जी की लोग प्रियता देश भर में इतनी क्यों बढ़ रही है? गाउं गाउं में, लोग उनकी और बीजेपी की और आप एक्षा भरी निगाउं से क्यों देख रहे हैं? जो जो इस सरकार की असफलता है, जिसकी कुछ चर्चा मैंने अपने वित्तिय टिपणी पर की, वही कारण है नरेंद्र मोदी जी की लुक प्रियता के. उनकी व्यक्तिकत इमांदारी, गुजरात के सुशाशन का रेकॉर्ड, और उनके नेथित्व की च्छमता. प्रियूरा, the Congress friends are failing to realize that all the ills which they have left for the country are the reason as to why Darendra Modi ji is becoming so popular. His impeccable integrity, his qualities of leadership, and his record of exemplary good governance. Congress party ये नहीं समझ पा रही है. मैंने किसी का नाम नहीं लिया, लेगिन आप देख रहे हैं, उनके नेताओं की टिपणिया और चर्चा, पब्लिक डोमेन में है, मुझे उसको बताने की जरूरत नहीं है. मित्रों मुझे एक अंतिम बात कहनी है कि, बिहार में कल एक बहुत दुर्भागे पुर्ण घटना हुई है. 22 बच्चे अब तक मृत हो गए हैं. बिहार में हमारे वरिष निता सुशील मोदी जी आज वहां गए थे. ये राश्टिय तरास्दी का समय एक प्रकार से है, कि मिड़े मिल में इस तरह की स्थिती हुई है. सरकार ने जाँच का आदेश दिया है. हम उमीद करते हैं इसकी इमांदारी से जाँच होगी. जो हमने अपने बिहार के स्थितों से मालूम करने की कोशिश की है, कि अगर उन बच्चों को समय रहते तुरत पटना मेडिकल कॉलेज अस्पसाल में पहुंचाया गया होता, तो शायद और जाने बच सकती थी. मश्रक लाया गया गाओं से, फिर वहां से उनको छप्रा लाया गया, फिर छप्रा के बाद पर पटना ट्रांसफर किया गया. उतना दूर नहीं है पटना से, जो प्लेस अफ अकरेंस है. मित्रों, इस पर कुछ और टिपणी में नहीं करूँगा, लेकिन एक बात मुझे अवश्य कहनी है. पिछले बीस पच्चेस दिनों में महीने भर में कई घटनाएं घटी हैं, जो इस बात का संकेत है, कि नितिश कुमार जी की सरकार की पकड़ साइद साशन पर कुछ धिरी दिखाई पूट रही है. There are increasing evidence of the loosening of control over the administration. और उसका कारण भी स्पष्ट है, कि भाजपा के सरकार से अलग होने के बाद, राजनीतिक व्यवस्थाओं में उनको अधिक समय देना पड़ रहा है. आपको मालूम है, 18 विभाग वो हैंडल कर रहे हैं, मंत्री परिशद के विस्तार करने में कटनाई हो रही है, अब यह उनके अंद्रुनी मामले हैं, इस पर मैं अधिक टिपड़ी नहीं करूँगा, लेकिन एक बात सपर्ष दिखाई पड़ रही है, कि कहीं न कहीं साशन प्रसाशन पर नियंत्रन में कमजूरी दिखाई पड़ रही है, यह उसका सिम्टॉम है, पर नियुक्त अपनी ओर से नहीं कहना था, आम ओपन तो क्षिशन नाौ, पहले उत्तम जी ने उठाया था, यह नहीं, नहीं, आप राजी यह स्करी, गोएड, रामिलास परस्वान अधिक निवाइब रही है, रामिलास परस्वान, यह रामिलास परस्वान, जबस्टम करीड़ीपे रही कर देबुपाराबगीुराबीपे परस्वान, यह? न जवरीन इङक्तुर एंपनी परस्वान, यह नान्य पीप रस्पूम करापर देकश तया, भी अड्रेस्ट, यह बहुत ही बेबुनियाद आरोप है, मेरे ख्याल में जिन जदियों के लोगों ने इस तर के आशंका प्रगटकी है, उनको मैं एक ही बात कहूंगा, कि राजनीती में विरोध होता है, हमनों सतरह साल काम किया है, साथ साथ, अब अलग हो गए हैं, लेकिन बेशर्मी की सथ तक में जाएं, मिस्टर आनन, मुझे इस सरकार में कौन मंत्री क्या बोलता है, और क्या फैसला होता है, कुछ पता नहीं चलता है, अब आपने बात की, अन्थोनी सहाब की एफडियाई पर, क्या मनमोहन सिंग्ण, एवियेशन में एफडियाई पर, अन बोर्ड थे क्या, जेट इतिहार डिल पर, पहरे दिन क्या बताया गया, कि पी-म ने अपोस किया था, बाद में क्या हुआ, इसलिए इस सरकार में कौन कहां कैसे फैसले कर रहे हैं, यह तो मानना, जानना बहुत कथी होता है, तो कि प्रदार मंत्री की पकड़ नहीं है, पड़े।, ह吗 है? के इसने है, जे थैसे प्रदार दीजू कने ठावकरा, मैं तरतावर्सय को あ możli है, नहीं हो थादूर थाजशी ब्रे क्या है, सारभ लोगतो रुदर पकार, ... ... ... ... I regret to defer with your assessment of that school. ... In the ChetnaONE Atara with Advani Ji I have visited all the places. ... ... they are in very good condition. ... ... all help are being given. ... if something more is required to be given, it must be given. But as far as the statue of Sadaar Patel is concerned, it is a statue which is long overdue to Sadaar Patel in India. अरस्तर मजूम्दार. अरस्तर मजूम्दार. बिलकुल नहीं. मेरे ख्याल में, अगर आपने, अगर आपका इशारा मेरी और है, तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि तूटने के बाद, मैं हम लोग स्वाइम साड़क पर थे, गिरफतार भी हुए, खुल कर बोले हैं. लेकिन अपने अपने बोलने का एक लहजा रहेगा. अगर यह सच्चाई है तो और पीड़ा दायक है. यह क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? बिहार सरकार को इसका उत्तर देना चाहिए. बच्चों की कीमत बहुत ही महत्वकी होती है. हमें इस बात की चिंदा करनी पड़ेगी. यह हम सुनकर हम बहुत ही दुखित हैं, इस्तब्ध हैं. हम और तत्यों के जनकारी प्राप्त करेंगे लेकिन यह और गंभीर विशय है कि सिक्षा विभाग को और जो लोग मिड्डे मिल को मैनेज कर रहे हैं उनकी जवाबदारी के बारे में गंभीर सवाल उट रहे हैं तो जाच करके कड़ी करवाई करने क्या वशकता है प्राप्त आप पर लुओं रादिकाजी एक सेंड वाई। भी जबात डिजबन पुन्समें लोग झाल — पुटति नहींटू सिंगूने में पुटति नहींटूरों कि अपुति हैंश। the BJP cannot be the shield to protect the corruption of this government in the field of economy I think first of all let me reply to your first query they ignored us in the FDI in retail today it is a reality because it did not need parliamentary approval it came also and the debate the government managed to win good luck to the government what has happened thereafter I would like to reply to your query by a counter query has a single penny come as FDI in retail in the last more than 10 months that is the fundamental issue Mr. Srivastava as to why the investors are wary of India that fundamental question this government is not responding I think Mr. Vijay Gowell has already responded to that very adequately in the interest of the Delhi Bhajpa Shrivijaya Gowell has been given Mr. Ravinder बीजेपी को मनीश तिवारी से साम प्रदाइटा का सेटिफिकेट नहीं लेना है और उन्हें हमारे नेताओं से एक सवाल किया है तो शाहनवाज और मुखतार अबास नकवी दोनों हमारे वरिश नेता हैं और बीजेपी के समर्पित कारे करता भी है ठीक है मैं मनीश तिवारी से एक सवाल जरूर करूँगा चुकि उन्हें मारे नेताओं का नाम लिया है एक वक्ता वे आया था उनके वरिश नेता का 84 के सिख दंगों के बाद एक साल बाद अगर बड़ा पेड़ गिड़ता है तो धरती हिलती है इसके बारे में क्या कहना है उनका इसका उत्तर दे पहले है यज गएधिmud कि सर्जाट रुर स्थरकेंग संदियं गोंगाद साल मॉझन गविपन सान्म कως प्रेंच्मु काश्मीर हो सा recur sauna थिंगरो प्री काश्मीर केंडोट कि इसोल प्रेपैयर को right थिए हाई सेस्थ कोश्मीर के मैने हम एट नास से अब आई तिंग के बीजे जम्मू कश्वीर के बीजे पी में बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं जो उनके पदेश अध्यक्ष के बारे में अच्छा उत्तर देंगे तेंक यू था पूछे करें किसके हैं यह तेंक पहली बात मैं आपको बता दू कि अगर आप अगले चुनाओ की बात कर रहे हैं तो बीजे पी की सलाहियत बहुत साफ है कि अगला चुनाओ भरष्टाचार महंगाई बेरोजगारी असुरक्षा आतंकवाद और जिस तरह से मनमोहन सोनिया गाधी ने असहाय भारत असुरक्षित भारत छोड़ा है उस पर होगा नरेंद्र मोधी हमारे वरिष्ट नेता हैं हम सभी उनको खुब समझते हैं अडवाने जी ने कभी उनकी आलोचना नहीं की है जैसा आपने बताया ये श्वन सिनहा कि अगर आप टिपन कर रहे हैं जो टिपनी वो दस साल से करते रहे हैं और जन्ता उसका हमेशा प्रभावी उत्तर देती रही है थैंक यू थैंक यू क्या का फिर फिर पूजी दो नए ने बिलकुल ये कहना बिलकुल बेकार है अमीर एज़ा के बारे में मैंने कहा विजय गॉल्टी पढ़ी कर चुके हैं बीजे पी के बारे में जो कॉंग्रेस के नेता सामप्रदाइगता की बात आरोप लगा रहे हैं वो बिलकुल बेबुनियाद है गलत है मैंने पहले भी कहा है बीजे पी इमानदारी से सबों के साथ समान विवहार की कस की सका समर्थन करती है जस्टिस टू आल अपीज्बंट अफ नन और यही कारण है कि आर गुजरात में हमें क्रिश्चन वोट द मुसल्मानों के शेतर में आगे बढ़ रही है गुजरात में दस साल से कोई दंगा नहीं हुआ है और गुजरात में मुसल्मानों के विकास के दर हिंदुस्तान में सबसे अधिक हैं यह सभी बाते सभी जानते हैं यह कॉंग्रेस पार्टी फिर भी इन विश्चन को उठात है तो इनका उत्तर जंता पहले भी देती रही है और जितना वहां शालिंता कम होगी देश के जंता उसको उतनी कम विटता से लेगी दन्यवाद मैं शीमान मैं उसो करेट कर देना हूँ छमा करिएगा मनीश तिवारी जिनों टिपनी की है तो मैं उनसे इतना ही कहना चाहूंगा मनीश तिवारी की यह छमता और योगिता नहीं है कि भाजपा को धर्ण इंश्पेक्ष्टा का सर्टिफिकेट दें कॉंग्रेस पार्टी क कि अपने अंदर जहांक कर देखें कि आपकी सरकार ने सज्जन कुमार और जगदीश टाइटलर को किस प्रकार से बचाने की कोशिश की अपने अंदर जहांक कर देखें कि मेरट में मलियाना में और भागलपुर में कितने दंगे हुए अपने अंदर जहांक कर देखें कि स